exam में इस तरह का क्वेश्चन देखा गया, A ratio B equal to दो रेशियो तीन है और B ratio C equal to पाँच रेशियो नौ है और C ratio D equal to six ratio seven है। तो कह रहा है कि A ratio B ratio C ratio D का मान निकाले। तो ऐसा प्रश्न को हल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ट्रिक का यूज करते हैं, सेम ट्रिक का यूज कर रहे हैं। ए रेशियो यहाँ लिखेंगे, बी रेशियो सी रेशियो यहाँ डी। ए रेशियो बी कितना है हमारा, टू रेशियो थ्री, तो यहाँ लिखेंगे टू यहाँ थ्री, ठीक है। अब कह रहा है ना बी रेशियो सी, तो फाइव रेशियो नाइन है, तो बी हमारे यहाँ है ना, तो यहाँ क्या लिखेंगे फाइव रेशियो सी में कितना नाइन। तो अब डी को हम नहीं नहीं लिख रहे हैं, उसको क्या करेंगे लास्ट में लिखेंगे। कैसे क्यों लिखेंगे अभी देखते हैं। सबसे पहले हम लोग यही फॉर्म ऐसे करेंगे, क्रॉस करेंगे। पिछला वीडियो में मैं बताया हूँ क्या है, पाँच दूना दस हो गया, ये ये क्या हो गया पाँच तिहाई पंद्रह, ये क्या हुआ पाँच तिहाई पंद्रह। अब इस ये दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे, ये कितना आ गया नौ तिहाई सत्ताईस, ये कितना आ गया नौ तिहाई सत्ताईस। तो इसको अब सॉल्व करने के लिए हम सी रेशियो डी का यूज करते हैं। सी रेशियो डी कितना है हमारा, सी रेशियो डी, तो सी रेशियो डी में हमारा कितना है, सी के जगह छः लिखेंगे यहाँ और डी के जगह हम लोग कितना रखेंगे सात रखेंगे। तो हम लोग ये है ना इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, कितना करेंगे, क्या करेंगे, ये सिक्स से है ना तीनों में मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब सिक्स से ए में भी मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स से बी में भी मल्टीप्लाई करेंगे और सिक्स से डी में भी मल्टीप्लाई करेंगे, सी में भी मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखते हैं करके क्या है, छः से दस में भागा दिए तो गुना किए तो कितना आया साठ, दस छः के साठ, पंद्रह छः कितना हो गया नब्बे, और सत्ताईस छः कितना हो गया सात छः बयालीस की दो, छः दूना बारह और चार सोलह, एक सौ बासठ हो गया। अब यहाँ इससे अब डी है ना, डी को हम किस में मल्टीप्लाई करेंगे, सी में मल्टीप्लाई करेंगे। तो सत्ताईस छः कितना हो जाएगा हमारा, सत्ते उनचास, सात दूना चौदह और चार अठारह, एक सौ नवासी। कहने का मतलब हमको हो गया A ratio B ratio C ratio D हमारा कितना हो गया, ए रेशियो सिक्सटी, बी कितना हो गया नाइन्टी, सी कितना हो गया एक सौ बासठ और डी हमारा कितना हो गया एक सौ नवासी। इस तरह को प्रश्न को हम लोग इस तरह से सॉल्व करते हैं। मैथ का अमेजिंग ट्रिक आपको कैसा लगा चैट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले।